अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज का इस वीडियो में हम बात करेंगे कुवैत से कुछ लेटेस्ट अपडेट के बारे में। यहाँ पे दोस्तों आपको बता दें कि जैसे 21 तारीख से जब से कुवैत इंटरनेशनल एयरपोर्ट को लेकर के अनाउंस हुआ है कि कुवैत के अंदर अभी एक्सपेट्स को लेकर के यानी एक्सचेंज कर दिया गया है, बढ़ा दिया गया है, जो उनका बैंड है उनको कोई भी कुवैत के अंदर एंट्री नहीं कर सकता है। तो आपको बता दें कि 21 तारीख तो दोस्तों यहाँ पे बताया गया है कि कुवैत एयरपोर्ट बिल्कुल सन्नाटा सा छाया हुआ है। कुवैत के अंदर एक और दो फ्लाइट ऐसे जो लोग दुबई में जो यहाँ का नागरिक है वो लोग फंसे हैं, सिर्फ उन्हीं को लाने का काम कर रहा है। उनके अलावा दोस्तों आपको बता दें कि जितने भी एक्सपर्ट्स हैं, बताया गया है कि अलग अलग कंट्री से जो लोग आए थे यानी कि कुवैत आने के लिए जो कि ट्रांजिट कंट्री को चॉइस किए थे दुबई के अंदर या फिर ओमान और भी कई कंट्री जो कि वाया होते हुए उन्हें कुवैत आना था, उनको बताया गया अभी तक तीन हज़ार लोग यानी एक्सपर्ट्स फंसे हुए हैं दुबई के अंदर, जो कि ना तो अपने मुल्क वापस जा सके हैं और ना ही कुवैत आ सके हैं, जिसके कारण कि कुवैत ने सभी फ़्लाइट को बैंड कर दिया है। यहाँ पे बताया गया है कि कुछ लोग ऐसे हैं जिन्होंने अपना जो उनका क्वारंटाइन का पीरियड है चौदह दिन का था, उन्होंने बढ़ा लिया। उनके अलावा कुछ लोग ऐसे भी हैं कि जिनको दो दो महीने से ऊपर हो चुका है कुवैत में फंसे हुए। तो दोस्तों ये एक बहुत ही बुरी खबर है उन सभी भाई के लिए जो लोग भी अपने घर द्वार छोड़ करके दुबई में या फिर किसी और कंट्री में फंसे हैं जो कि कुवैत आना चाहते थे। यहाँ पे दोस्तों आपको बता दें कि कुवैत नागरिक उड्डयन मंत्रालय की तरफ से यानी कि कुवैत डीजीसी के तरफ से अभी तक कोई भी अपडेट नहीं आया है एक्सपर्ट्स को लेके, यानी कि फ़्लाइट एयरपोर्ट को बंद कर रखा है। दोस्तों जैसे ही कोई भी लेटेस्ट अपडेट आता है एयरपोर्ट खुलने का या फिर एयरपोर्ट यानी कि सभी एक्सपर्ट्स को लेकर के, तो आपको इस चैनल पे मिल जाएगा। उनके अलावा दोस्तों बात कर लेते हैं कुवैत में लॉकडाउन को लेकर के, तो आपको बता दें कि जो लोग भी अभी कुवैत के अंदर है के लिए इम्पोर्टेंट खबर है। यहाँ पे दोस्तों बताया गया है कि कुवैत के अंदर 23 तारीख से यानी कि 23 फरवरी से 21 दिन का लॉकडाउन लगने वाला है। तो लॉकडाउन का समय है दोस्तों बताया गया है कि शाम के सात बजे से लेकर के सुबह सात बजे तक कर्फ्यू रहेगा। यहाँ पे बताया गया है कि ये तकरीबन 21 दिन के लिए लगाया जाएगा, यानी कि 21 दिन कुवैत के अंदर जो ये टाइमिंग है इसी के हिसाब से आपको चलना होगा। आपको बता दें दोस्तों कि ये सब कुछ कुवैत के अंदर जो बढ़ते हुए नया कोरोना वायरस स्ट्रेन आया है, जिनको देखते हुए जिनके कारण ये सभी लॉकडाउन सभी एक्सपर्ट्स को ब्लॉक किया गया है कुवैत में एंट्री करने के लिए। लेकिन वहीं पे पिछले दिन जो कोरोना वायरस का केस है, नया केस में थोड़ा कमी आया है। आपको बता दें पिछले दिन कुवैत के अंदर सात सौ अड़सठ नया केस आया था। लेकिन दोस्तों आपको बता दें कि इस बार कुवैत के अंदर जो कोरोना वायरस नया आया है उसके अंदर जो मरने वालों की संख्या है वह सबसे अधिक है, जो कि कुवैत के लिए काफ़ी खतरा है, जिसके कारण के कारण कुवैत सरकार ने ये सभी कदम उठाया है। तो दोस्तों ये था कुवैत से लेटेस्ट अपडेट। दोस्तों अगर आप कुवैत के सभी खबरों से अपडेट रहना चाहते हैं फ्लाइट वीज़ा के बारे में, तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और दोस्तों इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर और लाइक करें। मिलते हैं दोस्तों कुवैत से लेटेस्ट अपडेट के साथ।